हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके चैनल Brainfood में। जैसा कि आप जानते हैं कि इस वीडियो में हम जितने भी आज तक के मुगल काल से रिलेटेड जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर में में रिपीट हुए हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन फर्स्ट, 1526 ईस्वी में बाबर ने किस वंश के शासक को परास्त कर मुगल साम्राज्य की नींव डाली? तो इसका आंसर है, मैं वन सेकंड का आपको टाइम दूंगी, आप सोच के इसका रिप्लाई करना। इसका आंसर है लोदी वंश। और इसके लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? वो था इब्राहिम लोदी। और इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में ही क्या हुआ था? ये पानीपत का प्रथम विश्व युद्ध हुआ था। और उसी में क्या करा था उसने, उसको हरा दिया गया था। इब्राहिम लोदी हार गया था बाबर से। जो ये पानीपत का युद्ध हुआ था वो कब हुआ था? वो 1526 ईस्वी में हुआ था। मैं आपको याद करने की एक ट्रिक भी बताऊंगी जिसमें बाबर ने जो चार युद्ध लड़े थे वो आप किसको कैसे याद करें कि पहला युद्ध कौन सा था, दूसरा युद्ध कौन सा था, तीसरा युद्ध कौन सा था और चौथा युद्ध कौन सा था। जैसे इसने खानवा का युद्ध लड़ा था, चंदेरी का भी युद्ध लड़ा था और घाघर का भी। तो इसको कैसे याद करें मैं आपको इसकी ट्रिक भी बताऊंगी। आप इस वीडियो को एंड तक बने रहना तो आपको पता चल जाएगा कि ये इतना ईजी है याद करना कि आप उसे कभी नहीं भूलेंगे। ऐसे ही क्वेश्चन सेकंड है, मध्यकालीन भारत में किसने पहली बार युद्ध में तोपों का इस्तेमाल किया था? आंसर है बाबर ने। और ये जो ये युद्ध हुआ था ना जिसमें पहली बार तोपों का इस्तेमाल किया गया था, यह युद्ध कौन सा हुआ था? ये पानीपत का प्रथम ही युद्ध था और इसी में ही पहली बार क्या किया गया था, तोपों का इस्तेमाल किया गया था। और उससे पहले आज तक किसी भी युद्ध में क्या नहीं किया गया था, तोपों का इस्तेमाल नहीं किया गया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार पेपर में पूछा भी गया है, तो आप इसे ज़रूर याद कर लें। क्वेश्चन थर्ड, पानीपत की लड़ाई में बाबर ने किसकी सेना का सामना किया था? आंसर है इब्राहिम लोदी। जैसे कि मैंने बताया भी था आपको कि ये किसके बीच में युद्ध हुआ था, पानीपत की प्रथम लड़ाई किसके बीच में हुई थी? इब्राहिम लोदी और किसके बीच में? बाबर के बीच में। और कब हुई थी? 1526 ईस्वी में हुई थी। तो ये इस टाइप से ना बहुत बार एक ही क्वेश्चन को है ना ये घुमा फिरा के पूछ लेते हैं कि हाँ कि पानीपत की लड़ाई में बाबर ने किसकी सेना का सामना किया, या फिर जो बाबर था वो 1526 में किस शासक को उसने परास्त कर दिया था, या किस वंश के शासक को उसने परास्त कर दिया था। तो ये इस टाइप से क्वेश्चन पूछ लेता है, तो आप इसमें कंफ्यूज मत होना। और इसका एक ही आंसर होता है, क्या घुमा फिरा के वही आंसर हो जाता है, या तो लोदी वंश कहला जाएगा या इब्राहिम लोदी हो जाएगा या पानीपत की प्रथम लड़ाई, कुछ इस टाइप से ये क्वेश्चन बन जाते हैं। क्वेश्चन फोर्थ है, भारत का प्रथम मुगल बादशाह कौन था? इसका आंसर है कौन था ये? बाबर। बाबर भारत का कौन था? प्रथम मुगल बादशाह था। ये भी क्वेश्चन बहुत इजी है बट बहुत बार पूछे भी गए हैं ये पेपर में, इसलिए मैंने इसको भी इन्वॉल्व कर रखा है इसमें। क्वेश्चन फिफ्थ है, दिल्ली में मुगल साम्राज्य की नींव निम्न में से किस लड़ाई के परिणामस्वरूप पड़ी? तो मुगल साम्राज्य की नींव किस लड़ाई के उपरांत पड़ी थी? मैंने आपको बोला भी था कि कौन सी लड़ाई थी? पानीपत की प्रथम लड़ाई। और किसमें के बीच में हुई थी? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में। बाबर और इसमें कौन जीता था? बाबर जीता था। और बाबर के जीतने के बाद ही क्या हुआ था? मुगल साम्राज्य की नींव पड़ गई थी। और ये जो पानीपत की जो प्रथम लड़ाई हुई थी वो कब हुई थी? 1526 ईस्वी में। तो इतने सारे आपको क्वेश्चन मैंने बता दिए एक ही क्वेश्चन में, तो आप इसे याद कर लेना। क्वेश्चन सिक्स्थ, खानवा के युद्ध में बाबर द्वारा पराजित किए जाने वाला राजपूत राजा कौन था? अब देखिए ये भी युद्ध है ना जो खानवा का युद्ध, ये भी बाबर ने लड़ा था। तो इसमें कौन पराजित हो गया था? इसमें कौन पराजित था? राना सा, राणा सांगा। और ये ऐसे ही जो चार युद्ध थे जो बाबर ने हर एक साल में लड़े थे, उन चारों युद्धों के बारे में मैं आपको बताऊंगी और एक ट्रिक भी बताऊंगी जिससे आपको वो चारों युद्ध आसानी से याद हो जाएंगे और उनके सन भी आसानी से याद हो जाएंगे। और इन चारों युद्ध में कौन जीता था? बाबर ही जीता था। आइए अब हम देखते हैं कि जो बाबर द्वारा जो चार युद्ध लड़े गए थे लाइन हर एक साल में, वो कौन कौन से हैं। जो पहला युद्ध था वो कौन सा था? पानीपत का प्रथम युद्ध। और इसी के कारण ही जो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था और इसमें किसकी विजय हुई थी? बाबर की। और इसी के विजय के कारण ही कौन सी Mughal vansh का क्या हो गया था? नींव पड़ गई थी। और ये किस किस के बीच में हुई थी? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में। मैंने आपको इस क्वेश्चन को इतनी बार रिपीट कर दिया है कि आपको तो ये क्वेश्चन ऐसे ही याद हो गया होगा। और ये पानीपत की प्रथम युद्ध कब हुआ था? 1526 में। ऐसे ही खानवा का युद्ध हुआ था सेकंड। अब मैं आपको इसकी ट्रिक बताती हूँ कि आप इस जो ये युद्ध हुए हैं उनको कैसे लाइन वाइज याद कर सकते हैं। आप अब ध्यान से सुनना। पानी पी खाना खा चल घर। कौन सी ट्रिक है ये? पानी पी खाना खा चल घर। आराम से याद हो गया। पानी पी मतलब पानी, पानीपत की लड़ाई, खाना खा मतलब खानवा का युद्ध, तीसरी थी चल घर, तो च से चल से मतलब च से क्या हो गया? चंदेरी का युद्ध, और घर का मतलब घर से क्या हो गया? घाघर का युद्ध। तो ये आपको आसानी से याद हो गया। पानी पी खाना खा चल घर, पानी पी खाना खा चल घर। और ऐसे ही इनके सन तो लाइन वाइज हैं ही, तो आपको तो ये आसानी से याद हो ही जाएंगे। बस आपको एक पानीपत का प्रथम युद्ध ही याद करने की जरूरत है, जो कब हुआ था? वो 1526 ईस्वी में हुआ था। और इन चारों युद्ध में कौन किसकी विजय हुई थी? बाबर की विजय हुई थी। अभी किस किस के बीच में हुआ ये देख लेते हैं। जो पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था वो इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच हुआ था। ये तो आपको ऐसे याद हो गया कि इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में ये युद्ध हुआ था। खानवा का युद्ध किसके बीच में हुआ था? राणा सांगा एवं बाबर के बीच में हुआ था। अब आप इसको ये कैसे याद करेंगे, आप ध्यान से देखना। जो ये राणा सांगा वर्ड लिखा हुआ है राणा, रा को हम आसानी से खा बना सकते हैं, तो इससे आप इसको याद कर सकते हैं कि राणा सांगा किसका युद्ध हुआ था, राणा सांगा के बीच में कौन सा युद्ध हुआ था, खानवा का युद्ध हुआ था बाबर के साथ। तो रा को आप आसानी से क्या बना सकते हैं, खा, खा बना सकते हैं। तो इसे आप इस तरीके से याद कर सकते हैं। ऐसी जो मे-, मे-, मेदिनी राय था उसमें भी एक ही मात्रा आ रही है, और जो चंदेरी का युद्ध है उसमें भी एक ही मात्रा आ रही है, चंदेरी, ऐसी मेदिनी राय। तो आपको ये भी आसानी से याद हो जाएगा। और फिर लास्ट युद्ध किसके बीच में होता है, अफगानों और बाबर के बीच में। तो ये आपको अच्छे से याद हो चुका होगा, मुझे लगता है कि हाँ ये आपको कौन सी ट्रिक थी, कैसी ट्रिक थी ये, पानी पी खाना खा चल घर। पानी पी से मतलब है पानीपत का युद्ध, खानवा खा से ख-, खाना खा का मतलब है खानवा का युद्ध, चल का मतलब है च से चंदेरी का युद्ध और घ से घर। तो इसको आपने आसानी से याद कर लिया होगा मुझे लगता है। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन सेवन्थ। बाबर ने प्रसिद्ध तुलुगमा नीति का प्रयोग सर्वप्रथम किस युद्ध में किया था? आंसर है पानीपत का प्रथम युद्ध में। क्वेश्चन एट, भारत में ग्रांड ट्रंक रोड बनवाई थी किसने? ये जो ग्रांड ट्रंक रोड थी वो किसने बनवाई थी? ये शेरशाह सूरी ने बनवाई थी। और शेरशाह सूरी ने किसको हराया था? जो बाबर का जो बेटा था कौन? हुमायूं। हुमायूं को ही उसने हराया था। इस कोई कोई युद्ध हुआ था कन्नौज का युद्ध, उसमें इसने किसको हरा दिया था? शेरशाह सूरी ने किसको हराया था? हुमायूं को हराया था। हुमायूं के बारे में एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि जो हुमायूं नामा थी वो किसने लिखी थी? वो किसने लिखी थी? वो गुलबदन बेगम ने लिखी थी। और जो हुमायूं था ना, उसकी जो मृत्यु थी ना, वो है ना पुस्तकालय था, पुस्तकालय शेर मंडल जो था पुस्तकालय, उसकी सीढ़ियों के गिरने के कारण इसकी मौत हो गई थी हुमायूं की। तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं हम क्वेश्चन नाइन्थ पे कि गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किसका निर्माण कराया था? आंसर है बुलंद दरवाजा। क्वेश्चन नंबर टेंथ, बाबर को किस युद्ध के बाद गाजी की उपाधि दी गई थी? जो गाजी उपाधि दी गई थी वो उसे किस युद्ध के बाद दी गई थी? तो किसी किस युद्ध के बाद दी गई थी? वो उसे खानवा के युद्ध के बाद दी गई थी। जैसे कि मैंने आपको बताया अभी, जो खानवा का युद्ध हुआ था वो कब से कब तक हुआ था, मतलब कब से कब हुआ था? वो हुआ था 1527 में। और पानीपत का प्रथम युद्ध था वो कब हुआ था? वो 1526 ईस्वी में हुआ था। तो मैंने आपको खान इसको याद करने की एक ट्रिक, ट्रिक भी बताई थी कि पानी पी खाना खा चल घर। पानी पी से पानीपत का युद्ध, खाना खा से मतलब खानवा का युद्ध, और चल घर चल मतलब चंदेरी का युद्ध, और घर का मतलब घाघरा का युद्ध। तो इसको आपको याद हो गया होगा कि 1526, 27, 28, 29 इस टाइप से लाइन वाइज के सन है। और इनके जो शासक नेम थे वो भी मैंने आपको याद करने का ट्रिक बताई थी। खानवा का युद्ध किसके साथ हुआ था? वो हुआ था किसके साथ? राणा सांगा के साथ। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि रा को हम आसानी से खा बना सकते हैं, तो इससे आपको याद हो जाएगा कि राणा सांगा के साथ किसका युद्ध हुआ था? बाबर का, वो भी कौन सा? खानवा का युद्ध। तो रा खा रा खा ऐसे करके आपको आराम से याद हो गया कि किसके साथ हुआ था राणा सांगा का युद्ध, कौन से युद्ध में, खानवा के युद्ध में। और ऐसे मैंने चंदेरी का युद्ध किसके साथ हुआ था, तो मेदिनी राय, तो मेदिनी का मे था और चंदेरी का चे दे था, तो चंदेरी देरी इसमें भी एक ही मात्रा आई है और मेदिनी में भी एक ही मात्रा आती है। तो इस तरीके से आपको मैंने याद करने की ट्रिक बताई थी पीछे। क्वेश्चन इलेवेंथ, किसके शासनकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल कहा जाता है? आंसर है अकबर। और अकबर का ही जो बेटा था ना जहांगीर, उसके शासनकाल को कौन सा काल कहा जाता था? चित्रकला का स्वर्णकाल। और जो अकबर था उसके काल को क्या कहा जाता था? हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल। तो आपको अगर दोनों क्वेश्चन में से कुछ भी क्वेश्चन आ जाए तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल कौन किसे कहा जाता था, किसके काल शासनकाल को? अकबर के। और ऐसी जो चित्रकला का स्वर्णकाल था उसे किसे कहा जाता था? वो कहा जाता था जहांगीर के काल को, जो सलीम के नाम से भी, भी क्या आता है। क्वेश्चन ट्वेल्थ, मुगल काल की राजभाषा कौन सी थी? आंसर है फारसी। क्वेश्चन थर्टीन, अकबर के शासनकाल में महाभारत का फारसी में अनुवाद किया गया था, वह किस नाम से जाना जाता था? जब उसका महाभारत का नाम फारसी के अनुवाद में किया गया था तो किस नाम से? और ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, तो इस क्वेश्चन को अच्छे से नोटिस करना और इसको याद कर लेना। तो उसे किस नाम से जाना जाता था? रजनामा, या आपने ज़रूर रजनामा ये करके कुछ ऐसे ही लिखा होता है, तो आप इसे आराम से इसे नोटिस करना। और ये क्वेश्चन सच्ची में तीन चार बहुत बार रिपीट हो रखा है, तीन चार बार तो छोड़ो आप, बहुत बार रिपीट हो रखा है ये क्वेश्चन। क्वेश्चन फोर्टीन, अकबर के काल में दीन ए इलाही जो धर्म था को अपनाने वाला जो पहला हिंदू था वो कौन था? आंसर है बीरबल। बीरबल ही पहला हिंदू था जिसने दीन ए इलाही जो धर्म अकबर ने स्टार्ट किया था उसे अपनाया था। और अगर आपसे यूं पूछ ले कि पहला व्यक्ति कौन था तो वो खुद अकबर था। और अगर आप आपसे पूछता है पहला हिंदू कौन था तो वो बीरबल था और पहला व्यक्ति वो अकबर था। क्वेश्चन फिफ्टीन, आईने अकबरी पुस्तक के लेखक कौन थे? आंसर है अबू फजल। क्वेश्चन सिक्सटीन, अकबर के समय में सैन्य कमांडरों को किस नाम से जाना जाता था? आंसर है फौजदार। तो उसे फौजदार के नाम से जाना था जो सैन्य कमांडर हुआ करते थे। और आईने अकबरी के पुस्तक के लेखक कौन थे? वो थे अबुल फजल। जो जो है ना ये जो थे अबुल फजल वो अकबर के नौ रत्नों में भी शामिल थे। क्वेश्चन सेवनटीन, आगरा का किला किस मुगल सम्राट ने बनवाया था? आंसर है अकबर। क्वेश्चन एटीन, अकबर ने अपने पुत्र सलीम को उत्तराधिकारी बनाया था जिन्होंने किसकी उपाधि धारण की थी, जिसका अर्थ है विश्व विजेता। जो सलीम था उसने किसकी उपाधि जो धारण की थी? वो थी जहांगीर की उपाधि धारण की थी उन्होंने। क्वेश्चन नाइनटीन, मेहरुन्निसा जिन्हें नूरजहां के नाम से जाना जाता है वह किसकी पत्नी थी? आंसर है वो किसकी पत्नी थी जो नूरजहां थी, ये किसी की विधवा भी थी, तो ये कौन थी, ये किस, किसकी पत्नी थी? ये ये थी जहांगीर की पत्नी, जिन्हें सलीम के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन ट्वेंटी, राजकुमार खुर्रम को बड़े होने के बाद किस नाम से जाना गया? जैसे सलीम को बड़े होने के बाद किस नाम से जाना गया था? जहांगीर के नाम से। वैसे जो खुर्रम था उनको किस नाम से जाना गया? आप सोचिए जरा, वो कौन थे? वो थे शाहजहां। उनको ही खुर्रम के नाम से भी जाना जाता था। और ये किसके बेटे थे? ये थे जहांगीर के बेटे। क्वेश्चन ट्वेंटी वन, मयूर सिंहासन पर बैठने वाला व्यक्ति का क्या नाम था? जो मयूर सिंहासन पर बैठा था उस व्यक्ति का क्या नाम था? वो थे कौन? महमूद शाह रंगीला। क्वेश्चन ट्वेंटी टू, दिल्ली का मोती मस्जिद किस मुगल शासक ने बनवाया था? आंसर है औरंगजेब। और जो आगरा का जो मोती मस्जिद था वो किसने बनवाया था? वो बनवाया था शाहजहां ने। तो इन दो क्वेश्चनों में बहुत कंफ्यूज होते हैं स्टूडेंट। जैसे दिल्ली का मोती मस्जिद किसने बनवाया? औरंगजेब ने। और आगरा का मोती मस्जिद किसने बनवाया? औरंग वो शाहजहां ने। और ये क्वेश्चन आते हैं पेपर में। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, किस मुगल बादशाह ने आलमगीरी की उपाधि धारण की थी? आंसर है औरंगजेब। औरंगजेब ने ही आलमगीरी की भी उपाधि धारण की थी। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर, किसके शासनकाल में कैप्टन हॉकिंस और सर थॉमस रो ने भारत का दौरा किया था? किसके शासनकाल में जो ये ब्रिटिश ऑफिसर्स थे कैप्टन हॉकिंस और सर थॉमस रो, वो भारत का दौरा किया था किसके शासनकाल में? आंसर है जहांगीर। और ये जो थे ना वो तीन थे, वो कौन कौन से थे? William Hawkins, sir Thomas Roe और विलियम फिंच। और इन तीनों में जो सबसे पहले आए थे वो कौन थे? जो पहले अंग्रेज आए थे, ये भी क्वेश्चन बनता है कि पहला अंग्रेज कौन आए थे, वो किसके शासनकाल में? जहांगीर के शासनकाल में। और कौन आए थे? विलियम हॉकिंस। तो ये क्वेश्चन भी नोटिस नोटिसेबल है, तो आप इसे ध्यान रखना। अब क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव है, वो कौन सा है? दिल्ली का मोती मस्जिद किस मुगल शासक ने बनवाया था? तो वो किसने बनवाया था? आंसर है औरंगजेब। औरंगजेब ने क्या बनवाया था? दिल्ली का मोती मस्जिद। और शाहजहां ने क्या बनवाया था? आगरा का मोती मस्जिद। तो इसमें आप कंफ्यूज मत होना, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्वेंटी सिक्स, हल्दी घाटी की लड़ाई में महाराणा प्रताप ने किस शासक की सेना का सामना किया था? आंसर है अकबर। और ये जो हल्दी घाटी का ये युद्ध हुआ था वो कब हुआ था? ये हुआ था 18 जून 1576 ईस्वी में हुआ था। और वैसे ना ये जो हल्दी घाटी का युद्ध था ना वो मेनली किसके बीच में लड़ गया लड़ा गया था? महाराणा प्रताप और जो मानसिंह थे, जो अकबर के क्या थे, सेनापति थे, उनके बीच में लड़ा गया था। किसके बीच में? महाराणा प्रताप और मानसिंह के बीच में। और ये हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? 1576 में। ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। 1576 में क्या हुआ था? हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। और जो प्रथम पानीपत की लड़ाई हुई थी वो कब हुई थी? 1526 में। और ऐसी जो द्वितीय पानीपत की लड़ाई हुई थी वो कब हुई थी? वो 26 में हुई थी, 1526 में।
और जो द्वितीय लड़ाई हुई थी वो कब हुई थी? 56 में। आप उसको आराम से याद हो जाएगा क्योंकि दोनों के पीछे क्या क्या है, सिक्स सिक्स है और आगे उसमें ट्वेंटी सिक्स है और इसमें फिफ्टी सिक्स है, तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, मयूर सिंहासन की शुरुआत किसने की थी? आंसर है शाहजहां। और अगर आपसे यूं क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि पहला व्यक्ति कौन बैठा था मयूर सिंहासन पे, तो वो भी कौन बैठा था? शाहजहां बैठे थे। और अगर अंतिम व्यक्ति पूछता है तो वो कौन था? महमूद शाह रंगीला। और इसे कौन लूट के ले गया था? नादिर शाह, जो फारस का लुटेरा था वो इसे मयूर सिंहासन को लूट कर लेके चला गया था। और क्वेश्चन ट्वेंटी एट, किसे शाहजहां के द्वारा सुल्तान बुलंद इकबाल की उपाधि दी गई थी? आंसर है दारा शिकोह। और ये जो दारा शिकोह और जो औरंगजेब था ना, वो शाहजहां की सबसे प्रिय संतान थी। और जो शाहजहां था उसकी सात संतानें थी। और जो दारा शिकोह और जो औरंगजेब था इसकी प्रिय संतान थी। और जो उत्तराधिकारी के लिए ना इन दोनों के बीच में ही युद्ध भी हुआ था। वो कौन सा युद्ध था? वो था धर्मत का युद्ध। उसे धर्मट भी कहीं कहीं पे लिखा दिखेगा आपको, धर्मट या तो धर्मत। इनके बीच में ये युद्ध हुआ था जिसमें कौन जीत गया था? औरंगजेब जीत गया था। और औरंगजेब ने है ना अपने पिता को है ना जेल में भी बंद किया कर दिया था शाहजहां को। और औरंगजेब जीतने के बाद क्या बन गया था? अगला उत्तराधिकारी बन गया था। क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन, किस मुगल शासक को दरवेश या जिंदा फकीर कहा जाता था? आंसर है औरंगजेब। और इन्हें ही है ना वो भी कहा जाता था आलमगिरी। इनको ही आलमगिरी की भी उपाधि धारण थी। और क्या कहा जाता था? जिंदा फकीर भी औरंगजेब को ही कहा जाता था। क्वेश्चन थर्टीन, किसने मेहरुन्निसा से शादी की थी जिसे नूरजहां दुनिया की रोशनी की उपाधि दी गई थी? उनका नाम मेहरुन्निसा था, परंतु उनको किसकी उपाधि दी गई थी? नूरजहां, जिसका मतलब था दुनिया की रोशनी। ये किसकी पत्नी, ये किसकी, किनके साथ इनकी शादी हुई थी? वो थे जहांगीर, जिनको सलीम के नाम से भी जानते हैं। कौन थे? जहांगीर। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका thank you. अगर आपको ये मेरी वीडियो ज़री सी भी हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें। और अगर आपको ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबा लें। आपको इस चैनल पर और ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहेंगी। Thank you so much.